नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में जिसमें हम अक्षरों का महत्व के प्रश्न उत्तरों की बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। प्रथम प्रश्न है, पाठ में ऐसा क्यों कहा गया है कि अक्षरों के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई? तो बच्चों, यह उत्तर है कि अक्षरों की खोज के बाद विचारों को लिखने की प्रक्रिया आरंभ हुई। अक्षर आए तो लिखा गया ना। अपने पूर्वजों के ज्ञान और अनुभव आने वाली पीढ़ी को लिखित रूप में प्राप्त होने लगे। ठीक है, जितने हमारे बड़े बुजुर्ग थे उनके जो अनुभव थे वो लिखित रूप में आने वाली पीढ़ियों को प्राप्त होने लगे। इससे उनके विकास की गति तेज हुई। विकास सभी ने उन्नति की, दिमाग ने, शरीर ने, दुनिया ने। इतिहास का आरंभ हुआ, मनुष्य सभ्य कहलाने लगा, सिविलाइज्ड हो गया ना, कपड़े पहनना, तरीके से खाना पीना। इस प्रकार एक नए युग की शुरुआत हुई बच्चों। ये था प्रथम प्रश्न। दूसरा है बच्चों, अक्षरों की खोज का सिलसिला कब और कैसे शुरू हुआ? पाठ पढ़कर उत्तर लिखो। तो पाठ जरूर पढ़ा करो। हमने शब्द पढ़ा था प्रागैतिहासिक, वो समय जब लेखन नहीं था। तो सर्वप्रथम सबसे पहले प्रागैतिहासिक मानव ने अपने भावों को व्यक्त करने के लिए चित्र संकेतों का सहारा लिया। ये तो आप जानते हैं, खजुराहो वगैरह में भी हैं, नहीं शायद हैं कि नहीं, मतलब जो भित्ति चित्र कहा जाता है, भित्ति भी नहीं, सिंपल ड्राइंग जो उनके सिंबल थे। ठीक है, तो सबसे पहले प्रागैतिहासिक प्रागैतिहासिक मानव ने अपने भावों को व्यक्त करने के लिए चित्र संकेतों का सहारा लिया। ये चित्र संकेत बाद में भाव संकेतों में बदल गए। जैसे एक गोले के चारों रेखाएं खींचकर बनाया गया सूर्य का चित्र, वो चित्र हुआ, संकेत हुआ, पर भाव क्या, ताप और धूप दर्शाने लगा। ठीक है, वो चित्र सूर्य का ताप और धूप दर्शाने लगा। तो भाव को व्यक्त करने का यह प्रयास आगे चलकर अक्षरों की खोज में परिणत हुआ। फिर धीरे धीरे अक्षर आए। यह खोज मुश्किल से छः हजार साल पुरानी है, ज़्यादा नहीं। ठीक है बच्चों, जो विज्ञान कहता है। तीसरा प्रश्न है बच्चों, अक्षरों के ज्ञान से पहले मनुष्य अपनी बात को दूर दराज के इलाकों तक पहुंचाने के लिए किन किन माध्यमों का सहारा लेता था? तो सीधी सी बात हमने बात की थी चित्र संकेत। तो अक्षरों के ज्ञान से पहले मनुष्य चित्र संकेतों के सहारे अपने भाव व्यक्त करता था। इन्हीं चित्र संकेतों के माध्यम से वह दूर दराज के इलाकों तक अपनी बात पहुंचाया करता था। ठीक है बच्चों, दिख रहा है स्पष्ट आपको? जैसे पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र बनाना। बाद में इन चित्रों ने भाव संकेतों का रूप ले लिया और मनुष्य इनके माध्यम से अपनी बात पहुंचाने लगे। ठीक है बच्चों, तो यही माध्यम थे जिनसे पहले मनुष्य सहारा ले रहा था। धन्यवाद, रहिए आबाद, पूरी दुनिया जिंदाबाद।